Speaking about the symbol swastika. So before that no, we had gone live. थोड़ी देर पहले लाइव गए थे और लाइव जाते समय प्रॉब्लम ये हो गई कि आवाज़ नहीं था वीडियो में, तो हम लोग वापस से ये वीडियो बना रहे हैं, वापस से लाइव जा रहे हैं, उसी सिंबल के बाद बारे में बात कर रहे हैं जो सिंबल का नाम है स्वस्तिक। तो बिफोर मैं आपके स्वस्तिक को बारे में एक्सप्लेन करूँ, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि स्वस्तिक के बारे में अगर काफ़ी सारा इंफॉर्मेशन ऑलरेडी बोला गया है, का, काफ़ी सारी जगह पे स्वस्तिक के बारे में डिस्कशन है ऑलरेडी, जहाँ पे लोग बोलते हैं कि स्वस्तिक इसलिए उसका नाम स्व अस्थि है, ये है वो है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं उस डिटेल में नहीं जाऊँगा, मेरा जो स्टडी है वो इस डायरेक्शन में नहीं है। हमारा स्टडी है graphologist की डायरेक्शन है। हमारा जो स्टडी है वहाँ पे हमको ये पता चलता है कि ये स्वस्तिक इसका सिंबल का जो सबकॉन्शियस रिप्रेजेंटेशन है, सबकॉन्शियस लेवल पे ये क्या दर्शाता है और सबकॉन्शियसली आपके लाइफ में क्या होगा, you know. और उसके पहले मैं आपको थोड़ा एक कंसेप्ट बताना चाहता हूँ। कंसेप्ट ये है कि ये सिंबल का एनर्जी किस तरह से देखा जाता है, अपने शास्त्रों में वगैरह क्या लिखा हुआ है इस सिंबल्स के बारे में। तो ये पहला हम लोग डॉट के बारे में बात करते हैं। भाई ये डॉट क्या है? डॉट जो है ये दर्शाता है कि इसको कुछ एग्जिस्टेंस नहीं है। डॉट का मीनिंग क्या होता है? डॉट का मीनिंग होता है कि जिसको लेंथ नहीं है, विड्थ नहीं है, ब्रेथ नहीं है, ऐसी चीज डॉट होती है, एक बिंदु होता है। तो ये बिंदु जो है ये दर्शाता है ईश्वर को, ये क्योंकि ईश्वर ही ऐसी एक चीज है जिसका कुछ मैनिफेस्टेशन नहीं है और वो सब जगह पे मैनिफेस्टेड है। तो ये जो बिंदु है उसका अस्तित्व है और अस्तित्व नहीं है। तो ये जो एक अद्वैत भाव है ये बिंदु में आ जाता है। तो बिंदु ईश्वर का फॉर्म है और इसी बिंदु को, मतलब ईश्वर को जब लाइफ का एक्सपीरियंस लेना होता है, इसी बिंदु को जब लाइफ देखनी होती है तो वो डिजायर को एक्सप्रेशन करता है। तो ये इसकी जो त्रिज्या है वो डिजायर हो जाती है और ये डिजायर अभी ये मूव होती है इस तरह से। तो ये जो सर्कल है ये दर्शाता है एक ह्यूमन बीइंग का कॉन्शियसनेस। किसी भी, not human being, सभी चीजें जो अस्तित्व में है उसका जो कॉन्शियसनेस है, अगर उसका मैनिफेस्टेशन है तो उसका कॉन्शियसनेस हम आपको हम हम हमेशा सर्कल से रिप्रेजेंट करेंगे। और ये सर्कल जो है, ये सर्कल हम लोग इसको बोलते हैं आकाश तत्व। आकाश तत्व में ये सर्कल का कंसिडरेशन होता है। तो ये हो गया सर्कल आकाश तत्व। अब उसके बाद होता है भूमि। तो जो अडिग है, जो स्टेबल है, जिसका सब जगह पे विस्तार है, ये भूमि जो है वो आ जाएंगी स्क्वायर फॉर्मेशन। तो ये जो स्क्वायर फॉर्मेशन है इसको हम लोग बोलते हैं भूमि का फॉर्मेशन, इसको बोलते हैं भूमि फॉर्मेशन, भूमि। तो हर जगह पे जहां कभी, क्योंकि देखो बहुत अड़िग है, इसमें इतना स्ट्रांग बेस है कि हिलेगा नहीं, और इन्हें हिलता नहीं है, इसलिए भूमि जो है उसको स्ट्रांग माना जाता है। उसके बाद अगर आप सोचते हो तो जब भी आपने किसी जगह पे आग लगी हुई देखी तो आग कैसी लगती है? इस तरह से आग रहती है ना, ऐसे फ्लेम्स रहते हैं। तो आग हमेशा एक अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रायंगल के रूप में ऊपर जाती है, तो अपवर्ड ट्रायंगल को बोला जाता है अग्नि। ये हो गया उसका अग्नि। और जब भी आप पानी फेंकते हो, पानी गिरता है, पानी बहता है, तो पानी हमेशा इस डायरेक्शन में ट्रैवल करता है। तो डाउनवर्ड ट्रायंगल जो है वो है वाटर। तो इसमें जो है ये डाउनवर्ड ट्रायंगल जो है वो हो जाएगा, ये हो जाएगा फायर, और ये हो जाएगा वाटर। अब ये जो डाउनवर्ड, ये जो लैटरल मूवमेंट्स है, ये है मूवमेंट्स ऑफ एयर। तो ये जो हवा का मूवमेंट है ये हो जाएगा एयर, ठीक है। तो इस तरह से जो भी जो भी चीजें अपने शास्त्रों में बनाई गई है, जिस किसी यंत्र को, सिंबल को बनाया गया है, उसके लिए ये बेसिक फॉर्मेशन यूज की गई और इसका ही एक्सप्रेशन है अपना स्वस्तिक सिंबल भी। अब आपको ये समझना पड़ेगा कि जिस समय पे स्वस्तिक सिंबल पहली बार बना गया था उस समय पे एक नई सोच, खोज और कई सारी चीजों का आविष्कार को ज्यादा महत्व दिया गया था। तो अगर आपने ट्रेडिशनल तरीके से सोचा हुआ है तो उस चीज को उतना महत्व नहीं था, लेकिन अगर आपने कुछ अलग सोचा, अलग ढूंढ के निकाला, अलग कुछ तपस्या की, अलग कुछ मंत्र किए, तो उन चीजों का महत्व ज्यादा था। और ये जो स्वस्तिक है वो आपको कई जगहों पे, मतलब थाउजेंड्स ऑफ ईयर से पृथ्वी पे है और कई सारी अलग अलग कंट्रीज में भी, अलग अलग मंदिरों में भी, कई चर्च में भी, कई मास्क में भी, मस्जिदों में भी ये स्वस्तिक को पाया गया है। तो ये बहुत ही बहुत ही पुरातन सिंबल है और नाजीज ने इसको बहुत ज्यादा पॉपुलर किया, लेकिन उस वजह से यूरोप में इस सिंबल का जो एक्सेप्टेंस है वो थोड़ा कम हो गया। लेकिन अभी यही स्वस्तिक जो है, जब हम लोग बनाते हैं तो उसके चार मुख्य आ, मतलब दो मुख्य लाइन्स है। और मैंने एक वीडियो देखा, उस वीडियो में एक इंसान बोल रहा था कि इस इस जो स्वस्तिक को ना कभी कट नहीं होना चाहिए, तो कट नहीं होना चाहिए। तो देखा जाए तो ये जो कटिंग जो है वो इसका मेन महत्व है, मेन महत्व है। देखो अभी कट, स्वस्तिक कहाँ पे यूज करते हो? स्वस्तिक आप उन जगहों पे यूज करते हो जिस जगह पे आपको कुछ नया चीज करना होता है, नया काम करना होता है, नई शुरुआत होती है, नई गाड़ी होती है, नया घर होता है। तो इन सब चीजों पे, चीजों जगहों पे नई पूजा, पूजे की पूजा की भी शुरुआत, तो इन सब जगहों पे आप स्वस्तिक का महत्व रखते हो। अब स्वस्तिक क्यों? तो स्वस्तिक का जो बेसिक फॉर्मेशन है वो ऐसा कट का फॉर्मेशन है, और जो जस्ट because ये शुरुआत से रिलेटेड है, इसको कई बार लॉर्ड गणेशा से भी जोड़ा जाता है। तो ये पहली बात उसमें आप देखते हो स्वस्तिक का जो बेसिक फॉर्मेशन है वो ये है। तो इसमें आप देखो क्या होता है, ये एक थॉट है और ये दूसरा थॉट है। तो ये दोनों थॉट में जब कटिंग होता है तो एक नए थॉट का जन्म होता है। मतलब अगर ये थॉट को मैं अगर कट करता हूं तो जब कट करने में क्या होता है, कट करने में नई चीजों का निर्माण होता है। ये दर्शाता है कि कोई भी चीज कोई भी चीज करेक्ट नहीं है, कोई भी चीज सच नहीं है। हर एक चीज को हम किसी दूसरे युक्तिवाद से कट कर सकते हैं। तो अपने जितने भी स्क्रिप्चर्स है, जितने भी जगह पे जो कुछ भी बोला गया उसका एक दूसरा पहलू भी किसी और जगह पे एक्सप्लेन किया हुआ है। अपने शास्त्रों में, अपने ये जो स्क्रिप्चर्स है उसमें किसी भी एक युक्तिवाद के ऊपर सबसे ज्यादा फोकस नहीं किया गया है। कहीं भी सच झूठ इसका बात नहीं है, या फिर करेक्ट और रॉन्ग इसका बात नहीं है, जो है उसका विपरीत है। मतलब दिन अच्छा और रात बुरी ऐसा कंसेप्ट कहीं पे भी नहीं है। दिन और रात दोनों का महत्व है। तो ये दोनों का महत्व जो है वो यहां से पता चलता है। यहाँ पे देखा गया कि ये ये मूवमेंट का भी महत्व है और ये मूवमेंट का भी महत्व है। तो जब ये दोनों एक दूसरे को कट करेंगे तब एक नई चीज का निर्माण होगा। जब आप ए को कट करते हो तो आप बोलते हो कि मैं ए अब नहीं हूं, मुझको अभी बी बनना है। तो ए के बाद अब जब बी लिखते हो तो ए आप नहीं रहते हो। तो ये ना होना, ये इसको कट करके एक ऐसे थॉट जिसकी आपको जरूरत नहीं है, एक ऐसा विचार जिसको आपको जरूरत नहीं है, उस विचार को कट करके आप जब आगे जाते हो तो एक नई चीज का निर्माण करने की क्षमता आप में आती है। तो सबसे पहले जो बेसिक फॉर्मेशन है इस स्वस्तिक का, वो इस तरह का फॉर्मेशन बनाता है। अब इसमें यह दर्शाता है कि इसका नए चीजों की निर्मित के लिए, निर्माण के लिए, नई विचारधारा के निर्माण के लिए, जिसकी जिसका महत्व बहुत था उस जमाने में, जिस जमाने में स्वस्तिक बना था। तो ये दर्शाता है कि नए विचारधारा के लिए, नई एनर्जी के लिए, नई शुरुआत के लिए आपने पहले कट करना चाहिए। और ये कट करने के बाद जब आप इस तरह का काम करते हो तो ये दिखाता है कि अब उस नई चीज का जो कंटिन्यूएशन है वो भी एक नई दिशा में होना चाहिए। इसको कट करके आप यहाँ पे आए, मतलब ये विचार को अपने आपका इस विचार का आपने खंडन किया, और इस खंडित विचार को भी जब आगे लेके जाओगे तो उसको भी सोचते समय you should have the continuation. और उस कंटिन्यूएशन को वापस वो लोग इस तरह का सिंबल बनाते हैं जहां पे वो वापस उस चीज को और अलग दिशा में लेके जाना चाहते हैं। तो ये पूरा की पूरी सिंबल का जो महत्व है वो महत्व एक नई शुरुआत के लिए, नई विचारधारा के लिए, नए थॉट पैटर्न के लिए। अब इस तरह का सिंबल अगर आपने लोगो बना के यूज किया तो आपको बड़ी तकलीफें होंगी। क्यों? क्योंकि अभी उस जमाने में तो करेक्ट था, आपकी लाइफ में भी ये करेक्ट है, जहां पे नई चीजों की शुरुआत है वहां पे करेक्ट है। लेकिन अगर इस तरह का सिंबल आपने अपने लोगो में यूज किया तो क्या होगा? तो ये होगा कि आपकी कंपनी कभी भी एक विचारधारा के साथ आगे नहीं जा पाएगी। इसका मतलब अगर एज अ बॉस आपने कुछ बोला तो आपका वर्कर कुछ और बोल देगा, आपका एम्प्लॉय कुछ और बोल देगा। तो हमेशा आपके कंपनी में झगड़े ज्यादा होंगे। जहां पे भी एक शुभ कार्य की शुरुआत है वहां पे आपने ये करना चाहिए, पर जहां पे आप इस तरह के सिंबल को एज ए लोगो करके यूज करेंगे तो आपको तकलीफें ज्यादा आ जाएंगी। ठीक है, अभी इसी और ये क्लॉकवाइज है। क्लॉकवाइज क्यों है? क्योंकि इस तरह से इसका कंस्ट्रक्टिव एनर्जी जो है वो बढ़ता है। अगर इसी चीज को अगर हमने एंटी क्लॉकवाइज चालू किया, अगर हमने एंटी क्लॉकवाइज बनाया तो क्या होता है, ये बन जाता है सिंबल ऑफ नाजी, राइट।
तो ये नाजी का सिंबल बनता है। तो ये जब एंटी क्लॉकवाइज आप बनाते हो तो ये आपकी विचारधाराओं को प्रोग्रेसिव विचारधारा में कन्वर्ट नहीं करेगा, रिग्रेसिव मतलब उल्टी विचारधारा में कन्वर्ट करेगा। तो देखा जाए तो हिटलर ने भी एक नई विचारधारा की सोच की आ, सोच चालू की, नया विचारधारा उसके मन में आया, लेकिन वो विचारधारा जो है, वो वैचारिक जो उसने आ, बनाए थे वो विचार अपोजिट डायरेक्शन में थे, वो प्रोग्रेसिव नहीं थी। तो जब भी कहीं इस पर्टिकुलर सिंबल को लेके कोई कंपनी बनेगा, इस पर्टिकुलर सिंबल को लेके कोई अगर पार्टी बनेगा, इस पर्टिकुलर सिंबल को कोई अगर ज्यादा यूज करता है तो उसके मन में नए नए विचार बहुत आएंगे, नई विचारधारा को वो उसको समझ में आना चालू हो जाएगा, नया कुछ तो भी करने की उसकी क्षमता बढ़ जाएगी। But at the same time अगर आपने इसको निगेटिव तरीके से यूज किया, उल्टा यूज किया, तो आपके अंदर जो विचार आएंगे वो निगेटिव आएंगे, उल्टे विचार आएंगे, इसके कारण आपका ग्रोथ नहीं होगा। तो आप देखो पूरी हिस्ट्री में जहां जहां पे इस सिंबल को एज अ पावर यूज किया गया, इस सिंबल को एज अ क्या बोलते हैं उसको, लोगो यूज किया गया, तो उस समय पे उस पर्टिकुलर पक्ष रहे या कंपनी रहे या कंट्री रहे, उन लोगों ने कुछ तो भी नया और बहुत पावरफुल चीज का निर्माण किया। तो ये था एक graphologist के दृष्टिकोण से, एक सिंबोलॉजिस्ट के दृष्टिकोण से आ, अपने स्वस्तिक का एनालिसिस। और I hope कि आपको बड़ा मजा आया, आपको अच्छा लगा। आपको अगर अच्छा लगा तो प्लीज इसको कमेंट करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंचाओ ताकि उनको भी पता चले कि इस सिंबल का अपने भारत की प्राचीन संस्कृति का और पूरे जो आज तक जितने भी समुदाय हुए हैं, सभ्यताएं हुई है, जिन्होंने इस सिंबल को यूज किया है, उनका महत्व क्या है। धन्यवाद दोस्तों फॉर वॉचिंग this video.